दोस्तों, क्या आप एक कॉइन कलेक्टर हैं? आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए नोट और सिक्के, तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार एप्लीकेशन को। ये बेस्ट न्यूमिस्मेटिक एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर, जहां पर बहुत सारे कॉइन्स और नोट अवेलेबल है, चाहे वो मुगल हो, एंशंट हो, ब्रिटिश इंडिया के कॉइन्स हो, रिपब्लिक ऑफ इंडिया के कॉइन्स हो, एरर कॉइन्स हो, या आप कलेक्शन करते हैं नोट्स का, यहाँ पर error notes, Republic of India के नोट्स, ब्रिटिश इंडिया के नोट्स अवेलेबल है। तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें Coinbazzar App को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल iconic India में। और दोस्तों, आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं जानकारी दूंगा आपको एक रुपये के एक ऐसे नोट के बारे में जो कि आपको फ्यूचर के लिए ज़रूर से कलेक्ट करना चाहिए। इस एक रुपये के नोट की Price काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है। काफ़ी टाइम से, काफ़ी साल से मैं इस नोट पर नज़र रखे हुआ हूँ, इसकी Price रेट पर, और काफ़ी तेज़ी से इसकी Price में ग्रोथ हुई है। इंडियन पेपर मनी जो बुक आती है जिसमें नोट्स की जानकारी होती है, अगर आप 2013-14 की वो उठाकर देखेंगे तो इस एक रुपये के नोट की Price करीब करीब तीन चार हज़ार रुपये थी। लेकिन आज की डेट में अगर आप इंडियन पेपर मनी को भी देखते हैं, बुक का रेफरेंस लेकर देखते हैं, तो उसमें इस नोट की Price करीब बारह हज़ार रुपये है। वो कौन सा नोट है? वो है 1964 का वन रुपी का नोट, जिस पर फाइनेंस सेक्रेटरी के हस्ताक्षर है S. Bhoothalingam. ये नोट वो है जो आपको फ्यूचर के लिए कलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि इसकी Price और तेज़ी से बढ़ेगी आने वाले टाइम में। अभी इसकी Price 12 से पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में एक नोट बिकता है UNC ग्रेड का। स्क्रीन पर ये जो नोट आप देख रहे हैं वन रुपी का 1964 का, जिस पर फाइनेंस सेक्रेटरी के हस्ताक्षर है S. Bhoothalingam. एक रुपये के जो नोट होते हैं वह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बनाती है, जिस पर फाइनेंस सेक्रेटरी के हस्ताक्षर होते हैं। बाकी जो एक रुपये से बड़े नोट होते हैं उस पर गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं, आरबीआई के। तो स्क्रीन पर जो नोट आप देख रहे हैं ये पीएमसीएस से ग्रेड कराया हुआ है और UNC ग्रेड का नोट है एम एस सिक्सटी फोर। तो भविष्य के लिए आपको भी ये वन रुपी का नोट कलेक्ट करना चाहिए। कोशिश करें आज से ही इस नोट को कलेक्ट करना शुरू करें, फ्यूचर में ये आपको अच्छा बेनिफिट दे सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोग फ्यूचर को देखकर भी कलेक्शन करते हैं। काफ़ी लोग एज ए हॉबी कलेक्शन करते हैं, लेकिन काफ़ी लोग एज ए इन्वेस्टमेंट भी कलेक्शन करते हैं कि आज हम कोई रेयर नोट या सिक्का कलेक्ट कर लेते हैं, फ्यूचर में जब उसकी Value बढ़ जाएगी या जब वो ज़्यादा Value देगा तब हम उसको बेच देंगे या सेल कर देंगे। तो इस तरह से भी बहुत से लोग कलेक्शन करते हैं फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के लिए भी। तो फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के लिए एक रुपये का नोट काफ़ी ज़्यादा सही है, आप इसको कलेक्ट करें। अगर आपके पास बहुत सारे एक रुपये के पुराने नोट भी पड़े हैं तो एक बार उन पर भी नज़र मारिए जरा, हो सकता है कि ये नोट आपके उस बहुत सारे एक रुपये के नोट में निकल जाए, और अगर ऐसा हो जाता है तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए, क्योंकि एक रेयर नोट आपको मिल गया है। हालांकि बहुत ये बहुत कम नोट अवेलेबल है। तो अगर ये एक रुपये का नोट आपके पास है और आप इसको बेचना चाहते हैं तो मैं इसका बायर हूँ, आप मेरे ईमेल पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। ऐसे रेयर नोट मैं भी अपने कलेक्शन में रखता हूँ।
आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट करके बताना, और ये जरूर बताना कि ये एक रुपये का रेयर नोट आपके कलेक्शन में है या नहीं है। और जैसे मैंने बताया कि आप फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इस नोट को आप भविष्य के लिए कलेक्ट कर सकते हैं अगर आपको ये रीजनेबल Price में मिलता है। लेकिन खरीदने से पहले आप किसी भरोसेमंद डीलर, किसी भरोसेमंद सेलर या एग्जीबिशन से ये नोट खरीदें, क्योंकि जो भी रेयर नोट या सिक्के होते हैं उसमें डुप्लीकेट मार्केट में काफ़ी ज़्यादा आ जाते हैं, तो इसमें भी डुप्लीकेट काफ़ी ज़्यादा मार्केट में देखने को मिलते हैं। तो किसी भरोसेमंद डीलर, एग्जीबिशन से ही नोट खरीदे। और अगर ये नोट आपके पास है, बेचना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मेरी ईमेल आईडी है, वहां पर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आज की इस वीडियो को यही खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।